हमारा साथ बातשित कनुंग के लिए हैं, सचिन जिय कोूचिंग सेंटर के फाउंडर सचिन जी, आपका बहुत-बहुत स्वागत है, दैसे सर deef 15. हमारा क्या विस् vole豹 को बात्चित करने वाले हैं सर। UP Police Coastal को ले करे थोड़ा बात करने हैं सर। और यूपी पुलिस कोस्टेबल की क्या है अभी लेटेस्ट में अभी जो है 23 दिसंबर को नोटिफिक्सन आया है कि साथ हजार प्लस पदो पर जो है विग्यापति जारी की गई है और इसके आवेदन जो है अभी आज 17 सारिक से सुरू होकर 17 दिसंबर से और 16 जनवरी इसकी रहेंगे उस पर भी हम बाचित करेंगे लेकिन सबसे बड़ी जानकरी यही है कि 27 तारीक से यानि आज से आप अपने आवेदन कर सकते हैं और 16 जनवरी इसकी आखरी डेट है और दो दिन एक्स्ट्रा मिलें आप अपनी फीस को सम्मिट कर सकते हैं तो यह आपके लिए 5.2 कि 10 प्लस2 होना चाहिए 10 plus 2 इसकी योगता है यह भी बहुत महत्बूल बात यहांसे सचिंजी इस वीडिए, आप शेल करते हैं और दूसरी बात यह था, कि सब्दी बच्चों प्रदोरे के लिए को जन जरूरी अब पर रिए क्या है कि इसमें जो है जाती और जरूरी होगी अब सामने वर्ग के लिए जाती को तो को जरूरी है नहीं लेकिन रिजन यह है कि OBC और SC के लिए जाती के लिए उन्होंने फिक्स डेट दी है कि एक अप्रेल थो हजार तईस के बाद कि जाती होनी चाहिए और वह फारम की ला उप्लोड होंगे सभी डॉकमेंक जो है इसके बारे इसे थोड़ा वीवर्टेस कोड़ए मीज आधार से लिंक होंगे और लिंख के एक दीजिदे लोखर पे अधार का वो सबृस्त-बपर। है बिल्कुर उसी आधार पर जो है उपकी बार यूपी पुलिस कोस्टेबल का फर्म भरा जाएगा तो उसी प्रकार से डीजी लो कर दोकूमेंट्स बस बाकी यह है मुलिवास और जाती जरूरी है यूपी के लिए बाकी और कोई डोकूमेंट्स की कोई आवशक्ता है नहीं ठीक है पाकी इसमें एज की अगर मैं बात करूँ तो एज में यह है कि 18-25 जो है अब जनरल की कर दी गई है क्योंकि यूपी पुलिस कोस्टेबल में क्या था 18-22 एज होती थी अभी पीछे 2018 बढ़ती आई थी 41-520 उसमें एज थी 18-22 लेकिन हुआ यह कि फिर बच्चों न थी थी फिर हो गई थी 18-23 साल ठीक है और 18-23 साल उड़नचस 568 में रही उसके बाद क्या है कि अब फिर 12 से इनोंने क्या किया है कि 5 साल में भरती आ रही है क्योंकि भरती का लगातार नोटिफिकिशन लगाते रहे हैं यह जूज पेपर में खबर आती भी रही कि 18 मतलब आ माने वाली भरती 2018 के बाद में 2020 में आएगी 2020 के बाद जो है 2020 में 2020-2022 से करके बढ़ती जो है 2023 में निकाली है तो बचों की तो नोटिफिक्सन में ती नाया आया क्योंकि शहां पहले क्लाडियों का कुछओटे की रहे हैम बहुता चाह लाएगा और उसमें पाद मैसाइग् तो उन्होंने खिलाडियों कि वहाँ एज का क्या है क्राइटेरिया वह अठारे से 22 ही रखा इसके बाद जो है एसाई का आया है खिलाडियों का तो उसमें क्या है उन्होंने 21-27 रखी है जनल कैटेगरी के बाकि OBCSC पता है कि उसमें तो 5 साल का रिलक्सेशन होता ही है अब क्या है इसमें 18-22 उन्होंने 23-23 को नोटिफिक्शन दिया अब क्या है नोटिफिक्शन के बाद में फिर बच्चों को पता लगा सबी ने ट्विटर सब यहां चलाए यूट्यूबर्स भी है उन्होंने भी बाकि आप और हम है इन लोगों ने भी चलाए सबी को जो है विधायको को अपने अपने सहर के को विज्यापन भी ग्यापन किया उन्होंने जाहे मुख्यमंत्री जी को दिया और बहां मुख्यमंत्री की ग्रहस अचीव यह सब बैठकर मिटिंग हुई और फिर क्या है कल र ठीक है और गल्स की होगी आठार से अठाइस चनल की बाकि क्या है जो बीसी का कंडिरेट है वो रह जाएगा अब इसमें 18 से 30 बोईज और 18 से 33 सो सी और स्टी की गल्स हो जाएंगी यह और आपके ओबीसी की गल्स इस समय आप लोगों तक पहुचा ही जा रही है आप इसको इस समय अधाना टीव न्यूस आपके अपने माध्य हम से पहुंचा रहे हैं आप इसको दूरां सेयर कीजिए इसकी फीस क्या है आप किसी भी नजदी की कैफे पर जाएए वहाँ पर अपना फॉर्म फिल कराएए इसकी फीस क्या रखिया है इसकी फीस चार सो रुपे है आप चाहिए और अधाना टीव न्यूस आप सबी के उजदी की काम ना करता है वीडियो जनलिस अरपित के साथ मैं हूं भारत अधाना अधाना टीव न्यूस